अब हम ये कभी नहीं सोचे कि हमारे कर्मों का फल में भूगना पड़ रहा है हमें तुड़ी मती बदलनी पड़ेगे मुझे प्रभूश प्रेमरस को शाने के लिए क्योंकि महान प्रेमरस हमें दुख और शुख दोनों देकर परिपक्व कर रहे हैं छोड़ो ये पच्ड़ा कर्म का हमारे कर्मों का भूग ये तो समझाने के लिए जो अभी आश्रे में पुष्ट नहीं हो रहे हैं अब हमारा कोई कर्म विधान की तरफ दृष्टी नहीं जानी चाहिए हमारी दृष्टी प्रभू के विधान की तरफ जानी चाहिए जो हमारे ब्रंदावन के रशिक जनव उशिद्धांत बरण करते हैं कह रहे हैं कोटि सुख दुखन के नाना भाति दायक हो जो जो तुम दीजै सोई हमको कबूल है तुम देवो और हम चाहें कछू और यामेहोत रसाभास ये मेरी बड़ी भूल है जो पेचित आई आकों दुख अब दीजिये जू सोतो दुख हमें कोटि सुख शम तूल है यही बात सार निरधार प्यारे रावरी जो इच्छा नहीं जानी ता जानिबे पे धूर है आपको अब हम शमर्पित हो गए शिद्धांत समझ लो अब हमारे कोई संचित कर्म नहीं कोई प्रारब्ध कर्म नहीं कोई क्रेमान नहीं क्योंकि तन, मन, वानी और श्वयम से मैं आपका शर्णागत हो और आपका शिद्धांत है यह शर्णागत हो गया उसका भार मैं वहन करता हूँ अब हमें क्या चिंता, फिर यह दुख के वार है, यह प्रस्ण क्यों उठा, यह उनका शरीर है, उनका हरदय है, चाए इसमें दुख भेजें या सुख भेजें, उनका मकान है, चाए हीरा जवारात रह, चाए कबाल भरें, हमें क्या परिशान है, हमने तो उनके नाम कर दि इसलिए सर्णागर्ती का लक्षण है निश्चिंत निर्भय निश्चोक कोई छिंता नहीं कोई भय नहीं कोई शोक नहीं विप्रीत भावना का त्याग शंशय बिलकुल नहीं निश्चोक कोई शोक नहीं कोई संशय नहीं यह अपने आप आ जाता है आप मुझे क्या परिश कोटि सुख दुखन के नाना भाति दायक हो आप अब हम कर्म को नहीं मानेंगे कि हमें कर्म यह मुची आश्रय इस्थिती की बात कर रहे हैं शर्णागत की जो परिपक्व इस्थिती होती हो वो सब यह वो एक बात की बल देखता है आप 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 ही सुख दुख देने वाले हो क्यों देते हैं सुख दुख केवल सुख ही देते रहे ना दुख क्यों देते हैं क्योंकि वास्ति को केवल सुख में ही आपको निमगन करना चाहते हैं इसलिए जहां तुम फसे हो वहां दुखान भूति करके तुम्हें आगे बढ़ा रहे हम इसे कर्मे विधान की तरब देखेंगे तो सास्त्री शिद्दान और प्रेम विधान की तरब देखेंगे तो परत्रपा का टाक्ष आप जो हमें दुख दे रहे हैं उसका कारण है हमारा राग हमारी ममता समर्पित तो कर दिया पर ममता रहा है यह होता है जिसे कोई वस्तु दे दी अगर आपकी ममता आशकती तो फिर आप बार बार पूछे है ओ वस्तु कैसी है आपका अच्छा लग प्राणों से, बचन से, स्वयम से कहां से हुए? सब कुछ तो अपना माने हुए हो, तो वो ऐसे हैं कि बलवान है ना? तो नामे तो कर दिया तुमने पर अपनी आसकती ममता स्वयम बनाए हुए हो अब वो दुख रुपी और शदी डाल कर तुम्हें ममता आसकती रहित कर रहे हैं कोटि सुख दुखन के नाना भाति दायक हो सरनागत का क्या स्वरूप होना चाहिए जो जो तुम दीजय सोई हमको कबूल है अब जैसे आप रखोगे बस ये स्थिति आना कठिन हो रहा है हम जैसे चाहें वैसे तुम चलो कौन बोला है शरनागत किसे सरन्ड से क्या प्राप् कर पाओगे अशांती प्राप्त कर पाओगे शांती और परमानन जो जो तुम दीजय सोई हमको कबूल है जैसे हमें रखो वैसे हम तुम देवो और हम चाहें कछो और यामे होत रसाभास मेरी ये ही बड़ी भूल है जो पैचित आई याको दुख अब दीजिये जो सोतो दुख हमें कोट सुख सम्तूल है ये बात समझेंगे है यदि आपको आ रहा है कि इसे बिपत्ती और दुख में डाला जाए तो हमें करोणों सुख के समान वो बिपत्ती और दुख है क्योंकि उश्च में भगवदानंद की अनुभूती होगी उश्च में हमारी आशक्ती ममता भश्म हो जाएगी जो प्रभू के चरणों में जाने में हमें बाधा पहुचाने वाली थी ये दुख है बिपत्ती है अपमान हमारे हर्दे में आख पैदा करके उश्च आशक्ती ममता को भश्म कर देंगे पक्का आप चाहो कि इसे दुख दें हम चाहें सुख तो मार गई बदल गया फिर हम सरनागत कैसे है भगतों ने तो ऐसा मंगा कि अगर हम स्वर्गुच सुख चाहें तो आप हमें नरक जरूर भेजना प्रभू कभी मेरी आश पूरी मत करना यह चाह आपके बिलकेशे हो गई यह उच्छी की बात अभी तो नाम जब करो जो चाह है वो उनसे मागो मना नहीं करते कामना यहाँ निश्काम जैसे भी बने पहले बजन करो यह हम स्थिती कहते हैं जहां से निकुंज लीला में प्रवीश होता है जो पे चिताई आपको दुख अब दीजिये जो सो तो दुख हमें कोट सुक सम्तूल है स्वैकार करो कोई प्रश्णा ही नहीं रह जाएगा बस यह है कि हम अपनी माननेता अपना अग्रह अपनी मंता नहीं छोड़ पा रहे हैं इसलिए ऐसे परमशुक परमशुक हर शमय तुमारी शुक में इस्थिती होगी सोच नहीं सुक में इस्थिती होगी आवश्यक्ता वस्षरणागती के शोपान में आगे बढ़ने की है क्या सरण में किया दुख किसको मिल रहा है अब जब ये प्रश्ण करो तो कोई उत्तर नहीं है जब प्रभु को शमर्पित कर दिया है तो हम ना माने कि हमारे कर्म फल से आ रहा है हमें प्रभु बलवान बना रहे है हमारी प्रभु आशक्ती और मंता को नष्ट कर रहे है दुख क्या है एक माना हुआ ब्रह्म है सच्ची माना हुआ ब्रह्म है तितुक्षब्राम मने का दस इसकंद में उसको पढ़िये वह आवन भू कर रहा है कि दुख है क्या कोई कहता है कर्म का फल दुख है कोई कहता है दैयू का फल दुख है कोई कहता है कोई अज्ञान से हमें दुख पहुचा रहा है नहीं भाई ये एक ब्रह्म है माना हुआ मोह है अज्ञान है शुद्ध ज्ञान की स्थिती में आओ कहीं कोई न दुख है न शुक है परमानंग है प्रशन्नात्मा है वो नहंतर महाशुक में डूबा हुआ है ये अद्यात्म है ऐसी निचाई पर बेठे हो जहां आचरण मारा जहां तुम्हें दुखान भूती हो रही राग नहों तो दुख का अनुभव ही नहीं होगा अब हम छोड़ पा नहीं रहे इसलिए प्रहु ने दुख रूपी और शदी दे के राग से मुक्त किया कितने करपाल है अनंत जन्मों से राग रूपी रोग हमें बार बार क्लेश शांती दुख प्रदान कर रहा है तो प्रभु जो दुख दे रहे हैं उस ये वैरा क्यों दे होगा राग रही तो होंगे अंदर की बात समझ लेजिए इसमें क्योमियों की जरुरत रही है यही बात सार निरधार महापुरुशों ने अनुभव करके यही निरधार किया यही सार बात है कि हे रावरे हे युगल सरकार यदि आपकी इच्छा नहीं जानी तो जानिबे पर धूर है ता जानिबे क्या जाना जोई जोई प्यारों करे सोई मोही भावे यहां से प्रारंब है रस समुद्र चतुरासी जी अर्थात आपका प्रारंब यहीं से है हमारी उपास्वना का रसा स्वादन जोई जोई प्यारों करे सोई मोही भावे अब हमको अपनी परवाने मेरे अंदर काम है क्रोध है लोग है मौ है मद है मतसर है पर पूरा मकान मालिक के नाम कर दिया है यह जो असद व्रतियां है यह बड़े बलवान इनसे हम नहीं जीत पा रहे हैं तो बड़े बलवान के नामें कर दें उखाली करवा दें बस सबसे बलवान प्रिया प्रितम शामा शाम के चरणार उनका नाम हम अब देखो आप सम्हालो आप पक्का परंपद मिलेगा चाहे कोई भी हो प्रार्थना मालो सिद्धान्त बहुत से अलग-अलग सास्त्रों के बरणन किये गए यह प्रीति की रीति है जिद्धान्त यह प्रेम का है कैसा भी हो अलग लड़ेती रीजी के महल खवासी देए सुग्रीव जी से पूछ रहे है कि बीविशनल जी आया है क्या सिद्धान्त है वे प्रहू मुझे तो ऐसा लगता है नीती यही कहती है कि दुश्मन का भाई है लास से लेने आया होगा इसको प्रतारित किया जाए बांध दिया जाए ऐसा भगवान बहुत करौना में मर्यादा पुरुषध ने बोले सका नीती तुम नी की बीचारी पर कि तुम्हें प्रीत की बात नहीं बोलनी है तुम नीती की बात तूब बढ़ियां बोले अगर यह तुम्हारे अनुशार रहास से लेने आये तो क्या रहास से जा लेका हमारे बलगा जगमों सखा निसाचर जेते लच्छिमन हने निमिसमय देते और जो शभीत आवाज सरनाई तो रखियों ताई प्राहन की प्रीती की रीती रंगीलों सब नीतिया एक तरफ उनका जो फल है प्रीती ये प्रीती की रीती है जो रंगी लोई जाने किवल लाल जो ही जानते हैं उसका निर्वाह करना और तो कोई और तो जरा दोस देखेंगे धक्का मार के बाहर कर देखेंगे ये ऐसे हैं कि ये दोस देखते ही लेए जरा सापनापन हो जाए सब निर्वाह कर लेते हैं इनको छोड़ना आता ही नहीं हमारे प्रभू को इसलिए श्रीपाद करें आप इस बात से भैवीत न हो जैसे कोई कहता है कि आपका प्रवचन शुना की राधा नाम से सब कुछ ठीक हो जाए वो पाप कर रहा है और राधा राधा जप रहा है उसकी गती हो जाए केवल बानी से बोल रहे हो तुम जब के देखो और फिक कर के दिखाना पाप जब के तो देखो तुम तुमारा हरदय पवित्र हो जाएगा तुमारे अंदर ऐसे संकल्फ ही नहीं बनेंगे तुमारा जीवन निर्विकार हो जाएगा दीर्ग काल तक सतकार पुरुवक जब ते रहो केवल वातों से थोड़ी उत्तर होता है यह चलने का मार्ग है चलोगे तो अपने आपन भो में आ जाएगा अरे वो अभी तक केवल केवल मन के अनुशार चलता रहा है अब उशने सत्संग सुनकर राधा नाम डाल लिया है फिर भी मन के अनुशार चल रहा है तो ठीक कर देगा गोर दुराचारी भी महात्मा बन गए किसके बल से नाम के बल से इसलिए यहां जो स्रीपाद करे कि भले हमारी स्थिती अधर्मे में हो दुर्मती हो दुष्चेश्टा हो कोटी-कोटी घोर अनर्थवकारी दुर्वासना हो अब हमें किसी से और कोई सहयोग मा मांगने की जड़त नहीं बस मास्तु स्री राधा बिस्म्रतम नाम मात्म अब जीवन में यह नहीं हो सकता कि मैं राधा नाम भोल जाओं मान लीजिए प्रार्थना मान लीजिए यह क्यों में हो और यह दूसरी बाते यह नाम यह नाम हम कहते सब नाम मेरे प्रीतम के कभी भी रोधी भाओ सुना हो आतर शब नाम प्रितम के राम कृष्ण हरी शिव माता पिता जो बोलो मेरा ही स्वामी सब वो रंगीला ठाकूर है रंग उसी का है यदि आपको हमारी बात प्रिलगती है तो हमारा हरदे गुरुदेव की क्रपा से राधा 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 तो आप उस सरिष्चा है सब की ना आप अगर शिव शिव बोलो कृष्ण कृष्ण बोलो राम राम तो हमारा मन तुमारे चरणों में लुठेगा बिरोद थुड़ी करेगा मेरे प्रितम का नाम मेरे हरदय से पुछोगे तो राधा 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 हम कैसे हैं छोड़ दो चिंतन करना प्रभू कैसे हैं ये चिंतन करो हमारी श्वामनी जू कैसी है ये चिंतन करो तो सब छूट जाएगा क्योंकि तुम्हारा पहले चिंतन होता फिर तुछिस्टा होती तुम अपना सरीर का भाव लेकर चिंतन करने से ही तो दुर्गती को प्राप्थ हुए हो छोड़ो तुम्हारे समले नहीं समलेगा राधा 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 भरोशे हो जाओ ब्यास भरोशे कुमरी के इतनी निश्चंतता बेपरवाई कि सोवत पाओ भरोशा भरोशे में बहुत बड़ा बल है चिद्धांत को समझ लो ये प्रीतिका से द्धांत है आउगुन करे शमुद्रशम गनत नापनो जान राई के सम्भजन को मानत मेर शमान तुम्हारा पूरा जीवन लड़ते बीद जाए ये बहिर मुख लोग क्या जाने आप नाम जब कर रहे हो और विकार आपको परास्त करते चले जा रहे है या अंतरिक भाव को समझ न आप नाम के बल से उत्साहित होकर पाप कर रहे हो तो नाम जब चलेगा ही नहीं बोले ही नहीं पाओगे देखना क्योंकि भगवान का शिद्धांत है जो पापाचरन करने वाला है वो मेरा भजन नहीं कर सकता पापवंत करशेज शुभाव भजन मूरती भाव पर वो माला भी जबता है और उससे गलतियां भी हो रहे है इसका अलग शिद्धांत हो गया वो अंदर से चाहता है कि मेरे से कोई गलती नहीं पर पूर वो वाशना उसने इतनी निरुबल कर दी है कि नाम जब करने का अभ्यास कर रहा है पर वो फिशल जाता है ये परंपद को प्राप्त हो जागे इसमें कोई संसे नहीं वो चीवन लड़ते लड़ते वितीत करेगा जिता देगा नाम नागरीदासी जनम जितायो बलिहारी बलिहारी ये बहरमुक पुरुष नहीं जानेंगे इस बात को किरपाल उपर हुँ अंदर की बार देख रहे ये निकलना चाहता है मेरी दुरते माया से ये बलहीन हो चुका है ये बार-बार फिशल लहा है फिशलना और शंकल्प करके उट्साइथ होकर पापा चलन करना इसमें बड़ा उंतराय है उट नहीं चाहता बिवश होके हो रहा है अब वो निकल जाएगा प्रभू का अपे चीच सु दुराचारों भजती माम मनने भाग साधरिय उशमन तब्या सम्यक ब्यवशिता है साथ ये ही सम्यक बात ये ही उसकी बुद्धी निश्चे कर लिया अब नहीं अब तो मेरे बनाए बनेगे ना कोटी कलप लो आपके बनाए बनेगी पलपाओ में राधा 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 निश्चिंत हो जाओ ये क्यों में हो ये सब भरोशा बहुत बड़ा बल है और इतिहास साक्षी है कैशा भी आज तक कोई हो प्रभू की शरण में जो हुआ उसके दुरगती नहीं हुई नहीं आप इन बाहरी बातों से कि हम नाम जब करेंगे वह हमें संपत्ति मिल जाए हम अभी निर्विकार हो जाए अभी हम परमानन्द में डूब जाए ये सब हो जाएगा पर फसल को परिपक्कुत होने दो ऐसा थूड़ी की किसान बीजबोय दो दिन में पचास मनगी हूँ घर में रख लेता हो ऐसा नहीं कई महिने उसकी सेवा सुष्षा रक्षा करनी होती बड़ी लगन से हो बड़ी मेहनत से तब करके कश्ट सह कर तब जाके जब फसल परिपक्क होती तब वही एक दाना शोदाना पांसो दाना की रूप में प्रगठ होता है आप धैरेपुर्वक नाम जब कीजिए बिल्कुल बेपरवा हो जाएए दुख मिल रही बिपत्ती मिल रही मेरे प्रभू मुझे परिपक्क कर रहे है निंदा हो रही अपमानूरा मेरे प्रभू मुझे महान बना रहे है सम्मान मिले तो होस में अपमान मिले तो बेपरवा इस्तुती हो तो होस में निंदा हो तो बेपरवा सुखावे तो होस में दुखावे तो बेपरवा ये मार्ग है अध्यात्म का समझो यहां सुख आता है तो बे परवाव, दुख आता है तो बेहोस बेहोस बहुत शावधाने कमाने जब हमें रशिकों की कृपा मिली है तो इसमें थोड़ा सावधान हो जाए मनमानी करना बंद कर दीजे हम तो देखते हैं कि अवहला करने वाले जन तिलक लगाने में भी असमर्थ हो गए रज माथे पे रखना जो रज शिव शनकादी की आज़त वो उनको चुभने लगी पाउडर लगाए वो क्या हो चिकना चिकना ये रज ये देखो अपराद बना देखो अपराद का फल जहां रज के इस पर्ष से रजोगुन का नास करके भगवत प्रेम प्रदान करने में समर्थ है ये रज यो ब्रिम्रुद्र शुकनारद भीस्म मुख्याई रालक्षितोन सहसा पुरुशस्य तस्य सद्यो वसी करन चुर्ण मनंत सक्तिम यहां आचारिच चरन करे ब्रदावन रज का शेवन करने के लिए जैसी धरिवन सनत सचुनाही बिनुया रजहली रज लगाने की हिम्मत नहीं रह गए बहुत शाल्दा शंत क्रपा से उच्च पदवी की प्राप्ति वही अपमान होने से कितने तिरियक योने में पहुँच गए नीची योने में पहुँच गए शल्ले जी युदिष्ठि से कहते हैं पतिनी शहित इंद्र को भी कई बार दुख उठाना पड़ा है इसलिए आप इतना दुखी नहूं कि आपको अपनी भाईयों शहित दुरुपदी शहित बहुत कष्ट उठाने पड़ रहे हैं जैसे इंद्र ने व्रत्तासुर को मार कर अपना राज़ प्राप्ति क्या इसी प्रकार तुम इन अधर्मियों का विनास करोगे शत्रशुदन जो ब्रह्म रिश्यों का द्रोह करता है जो पापात्मा है वो निश्चित नस्ट हो जाता है बस समय देखो जब तुम अपराद करोगे तो तुम्हारे शामने विशय शुक की भरमार हो जाएगी सुक्ष्मता समझना जो जो तुम क्योंकि तुम्हारे सुकृत नस्ट करने अब तुम्हें दंड देना है अब वो भूला हुआ प्राणी समझ नहीं पता हो समझता है पहले से ज़्यादा सुकी हो रहा हूँ क्योंकि शबन कुलता है एक साथ गेर रही क्यों अभी तुम रास ने वो सुकृत तुम्हारे नस्ट हो रहे हैं और जहां तुम धर्म के मार्ग पर चले तो सारे दुस्कृत बस मोना शुरूए अब तुमारे आगे प्रतिकुलता निंदा अपमान दूख अब आपको लगा ये क्या है जितना भजन जितना सतों कहने वाले मिल जाते हैं ये रहा से है इसे धांद को शमझो जो दुराचारी है जो ब्रह्म रिश्यों से द्रोह करने वाला है वो पापात्मा नस्ट हो जाता है जैसे अगस्त जी के साप से नहुस नस्ट हो गया